नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए GENERAL KNOWLEDGE के 10 MOST IMPORTANT QUESTIONS। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि ये वीडियो जो है आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाली है। इस वीडियो के आखिर में दोस्तों मैं पूछूंगा आपसे एक क्वेश्चन, उसका आपको जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन हैं आपके यहाँ पे, ऑप्शन ए 12 अगस्त, ऑप्शन बी 12 जनवरी, ऑप्शन सी 15 फरवरी एंड ऑप्शन डी 14 मार्च। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए 12 अगस्त। तो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त के लिए। दोस्तों यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं डिटेल इन्फॉर्मेशन में इस वीडियो से संबंधित जो भी इस क्वेश्चन से संबंधित इसके डिटेल में कुछ नॉलेज है वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। तो आप यहां पर नीचे वीडियो के लास्ट में यहां पर देख सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस हर वर्ष 12 अगस्त को और राष्ट्रीय युवा दिवस हर वर्ष 12 जनवरी को मनाया जाता है। तो आपके लिए वीडियो के ये पार्ट भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए 12 अगस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको इसके डिटेल में बता दूं, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस हर वर्ष 12 अगस्त को और राष्ट्रीय युवा दिवस हर वर्ष 12 जनवरी को मनाया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर टू, निर्भया मामले में कितने आरोपियों को 22 जनवरी 2020 को फांसी देने का आदेश दिया गया है? निर्भया मामले में कितने आरोपियों को 22 जनवरी 2020 को फांसी देने का आरोप आदेश दिया गया है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी पाँच एंड ऑप्शन डी सात। तो निर्भया मामले में दोस्तों चार आरोपियों के लिए पटियाला हाउस कोर्ट द्वारा फांसी देने का आदेश दिया गया है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए चार आरोपी।
देश की राजधानी दिल्ली में साल 2012 में हुए निर्भया कांड को लेकर 7 जनवरी 2020 को पटियाला हाउस कोर्ट में सुनवाई हुई। इस मामले में चार चारों दोषियों को 22 जनवरी 2020 को फांसी देने का आदेश दिया गया है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्यपाल को कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए चार वर्ष, ऑप्शन बी पाँच वर्ष, ऑप्शन सी छः वर्ष एंड ऑप्शन डी सात वर्ष। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी पाँच वर्ष। जी हाँ दोस्तों, राज्यपाल का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। अभी चलते हैं हम इस क्वेश्चन के डिटेल इन्फॉर्मेशन पे। तो डिटेल इन्फॉर्मेशन दोस्तों इसकी है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ छप्पन के अनुसार राज्यपाल कार्यकाल में सॉरी राज्यपाल कार्यालय में प्रवेश से लेकर पाँच वर्ष की अवधि तक अपने पद पे बना रह सकता है। तो भारतीय संविधान अनुच्छेद एक सौ छप्पन के अनुसार राज्यपाल कार्यकाल में प्रवेश करने से लेकर पाँच वर्ष की अवधि तक अपने पद पर बना रह सकता है। मतलब जिस दिन वो अपने ऑफिस में प्रवेश करेगा, एंट्री लेगा, उस दिन से लेके पाँच वर्ष की अवधि तक अपने पद पर बना रह सकता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, ईरान ने किस देश की सभी सेनाओं को आतंकवादी घोषित किया है? ईरान ने किस देश की सभी सेनाओं को आतंकवादी घोषित किया है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए चीन, option B America, option C Pakistan and option D Nepal. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी अमेरिका। जी हाँ दोस्तों, ईरान ने अमेरिका की सभी सेनाओं के लिए आतंकवादी घोषित कर दिया है। अब क्यों आतंकवादी घोषित किया है वो डिटेल इन्फॉर्मेशन में आपने पढ़ लिया होगा, और अगर नहीं पढ़ा है तो मैं आपके लिए यहाँ पर बता भी देता हूँ। तो डिटेल इन्फॉर्मेशन है दोस्तों इस क्वेश्चन की। ईरान ने जनरल कासिम की हत्या के मामले में अमेरिकी सेना को आतंकवादी घोषित किया है। अमेरिका ने हाल ही में ईरान की जनरल कासिम की हत्या कर दी थी। तो ईरान के एक टॉप कमांडर थे फौज के जनरल कासिम, उनकी हत्या कर दी है अमेरिकी फौज ने। इसीलिए ईरान ने अमेरिका की सभी फौजों के लिए आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और जो भी इनकी फोर्सेस हैं उनके लिए आतंकवादी घोषित कर दिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? ऑप्शन है आपके, option A Lok Sabha, option B संसद, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री एंड ऑप्शन डी भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी संसद। जी हाँ दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से केवल संसद ही हटा सकती है।
तो डिटेल इन्फॉर्मेशन में जानेंगे अभी इस क्वेश्चन से संबंधित कुछ तथ्य। भारत के संविधान इकसठ के अनुसार भारत के संविधान का अतिक्रमण करने पर राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा उनका कार्यकाल पूरा होने से पहले भी हटाया जा सकता है। महाभियोग की प्रक्रिया संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी वीडियो को अभी तक सब लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इस वीडियो की पीडीएफ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के जब आप इसको देखेंगे तो इस वीडियो में जो पीडीएफ फाइल पीडीएफ फाइल है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका डाउनलोड करने का लिंक दे दूंगा। तो आप वहां पर जाके उस लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? ऑप्शन है आपके, option A Sania Mirza tennis, option B Saina Nehwal badminton, option C Jeev Milkha Singh शतरंज and option D Jhulan Goswami cricket. तो दोस्तों option A B and D बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि कौन सा ऑप्शन सही नहीं है। तो सानिया मिर्जा आप जानते हैं टेनिस से संबंधित हैं, साइना नेहवाल बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं और झूलन गोस्वामी क्रिकेट के खिलाड़ी हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी दिया हुआ है जीवा मिल्खा सिंह, ये शतरंज के खिलाड़ी नहीं हैं। तो दोस्तों डिटेल इन्फॉर्मेशन में जानते हैं कि जीवा मिल्खा सिंह हैं क्या फिर। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी जीवा मिल्खा सिंह शतरंज। तो डिटेल इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, जीवा मिल्खा सिंह भारत के पेशेवर गोल्फर हैं। वह उन्नीस सौ अट्ठानवे में यूरोपियन टूर में शामिल होने वाले भारत के पहले खिलाड़ी हैं। तो यहाँ पर क्लियर होता है कि जीवा मिल्खा सिंह जो हैं वो भारत के प्रमुख पेशेवर गोल्फर हैं। वह उन्नीस सौ अट्ठानवे में यूरोपियन टूर में शामिल हुए थे और भारत के पहले खिलाड़ी बन गए थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे दोस्तों। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत के पहले मानव संसाधन उड़ान केंद्र की स्थापना की जाएगी? निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो ऑप्शन है आपके option A Jharkhand, option B Karnataka, option C Maharashtra and option D Gujarat. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी KARNATAKA. जी हाँ दोस्तों, ISRO द्वारा भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना KARNATAKA राज्य में की जाएगी। तो डिटेल इन्फॉर्मेशन में इस क्वेश्चन के बारे में कुछ अधिक जानकारी लेते हैं। ISRO, ISRO की दोस्तों फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो ISRO के जो इसमें वर्तमान के चीफ हैं उनका नाम है के सिवन। तो ISRO द्वारा भारत का मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना भारत के KARNATAKA राज्य के चल्लाकेरे शहर में की जाएगी। इस प्रशिक्षण केंद्र का निर्माण 400 एकड़ क्षेत्र में 2700 करोड़ रुपए की लागत से किया जाएगा। तो KARNATAKA के चल्लाकेरे शहर में ये जो है भारत का पहला मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना की जाएगी। ये कम, ये करीब, ये केंद्र करीब 400 एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ होगा और 2700 करोड़ रुपए की लागत से इसका निर्माण किया जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, आर्यभट्ट और कालिदास किस गुप्त शासक के दरबार में थे? ऑप्शन है आपके कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त, ऑप्शन सी है Chandragupta second and option D आपका स्कंदगुप्त। तो आर्यभट्ट और कालिदास दोस्तों चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में थे। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी चंद्रगुप्त सेकंड। आर्यभट्ट और कालिदास ने गुप्त शासक चंद्रगुप्त सेकंड, जिन्हें चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता था, के दरबार की शोभा बढ़ाई थी। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हरित क्रांति की सर्वाधिक प्रभाव किसमें देखा गया था? हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किसमें देखा गया था? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए चावल, ऑप्शन बी दाल, ऑप्शन सी गेहूं एंड ऑप्शन डी तेल का बीज। तो दोस्तों हरित क्रांति का जो सर्वाधिक प्रभाव था वो गेहूं में देखा गया था। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी गेहूं। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत सन उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ यानी कि 1967 और 1968 में प्रारंभ करने का श्रेय नोबेल पुरस्कार विजेता प्रोफेसर नॉर्मन बोरलाग को जाता है। तो दोस्तों हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत के प्रथम कछुआ पुनर्वास केंद्र स्थापित करने की घोषणा की गई है? निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत का प्रथम कछुआ पुनर्वास केंद्र स्थापित करने की घोषणा की गई है? ऑप्शन है आपके option A Gwalior, option B Hisar, option C Bhagalpur and option D Hyderabad. तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भारत के प्रथम कछुआ पुनर्वास केंद्र की स्थापना करने की घोषणा की गई है, जो कि जनवरी 2020 में इसका शुभारंभ करने की योजना है।
तो ये दोस्तों बिहार के भागलपुर में इसकी स्थापना की जाएगी। तो इस क्वेश्चन के बारे में हम कुछ डिटेल में जान लेते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी भागलपुर। भागलपुर एक बिहार का जिला है। तो जनवरी 2020 में बिहार के भागलपुर में भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र स्थापित करने की घोषणा की गई है। यह पुनर्वास केंद्र लगभग आधे एकड़ भूमि पर फैला है तथा एक समय में लगभग 500 कछुओं को आश्रय दे सकता है। तो जनवरी 2020 में बिहार के भागलपुर में इसका कछुआ पुनर्वास केंद्र स्थापित करने की योजना बनाई गई है। यह पुनर्वास केंद्र लगभग आधे एकड़ भूमि पर फैला हुआ होगा तथा इसकी जो लागत होगी वो पाँच, इसकी जो क्षमता होगी वो 500 कछुओं को आश्रय देने की क्षमता होगी एक समय में। तो ये थे हमारे वीडियो के आज के 10 क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों अब टाइम हो गया है क्वेश्चन फॉर यू का। तो क्वेश्चन फॉर यू का आंसर का आपके लिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके जवाब जरूर देना है। तो क्वेश्चन फॉर यू है आपके लिए, भारत में शिक्षक दिवस किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है? भारत में शिक्षक दिवस किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है? और अगर आपको पता है कब तो वो भी जरूर बताएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सही आंसर को कमेंट बॉक्स में टाइप करें। तो आपके लिए इन दो ऑप्शन में से एक ऑप्शन चुन के कमेंट बॉक्स में टाइप जरूर करना है अगर आप जानते हैं तो। और अगर आप नहीं जानते हैं इस क्वेश्चन का आंसर तो मेरी नेक्स्ट वीडियो देखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में इस क्वेश्चन का मैं आंसर जरूर दूंगा आपके लिए। तो क्वेश्चन मैं आपको एक बार फिर से पढ़ के बता देता हूँ, भारत में शिक्षक दिवस किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके option A doctor A P J Abdul Kalam के जन्मदिन पर and option B doctor Sarvepalli Radhakrishnan के जन्मदिन पर। तो क्वेश्चन फॉर यू का जवाब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दें। तो दोस्तों आपको इस वीडियो के अंत में कमेंट में ये भी बताना है जाकर कि आपके ये जो 10 क्वेश्चन हैं आज के 10 क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन ठीक किए। तो उसके लिए केवल कुछ नहीं करना है, ten at the rate Shiva online classes और अपना सही जवाब कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको बताना है। टेन मतलब दस क्वेश्चन हो गए, उसके बाद में चैनल का नेम SHIVA ONLINE CLASSES, उसके बाद में अपना कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं वो नंबर दे देना है। तो ten at the rate Shiva online classes, जैसे मैंने छः क्वेश्चन अगर ठीक किए तो मैं टाइप करूँगा कमेंट बॉक्स में ten at the rate Shiva online classes और सिक्स, ठीक है। तो ये थी वीडियो दोस्तों आज की, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो थी आपके लिए। तो ऐसी ही वीडियो मैं अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। तो अगर आप अप टू डेट रहना चाहते हैं GENERAL KNOWLEDGE और करंट अफेयर्स से, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और साथ ही साथ मैं अपने चैनल पर जॉब नोटिफिकेशंस की वीडियोस भी लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching Shiva online classes. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।